बुले देवादिरीव श्री आदिनात भगवान की जै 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 देवादिरीव श्री महावीर भगवान की जै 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 संते श्रुमनी गुरुव लचे आद श्री विद्या शागर जी महाराज की जै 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 मौनिवर श्रिणी शंधान सगर jáANS की जै जै मुनिवर शिरी निर्बेख शंगरल जी महराज की देवी एहिलिया की नगरी मालवा की शान इंदोर की आचिध श्रिष्री विद्या सगर सभगार से हम और आप टीवी चैनल का बहू चर्चित विश्व क्यास संका शंबधान में अपनी संकाओं का शंबधान प्रात करें उसके पूर पारश चैनल जिन्मार्णी चैनल आधिनाच चैनल और परमारी के अपके माद्धियम से जिस कारिकम को देख और सुन रहे हैं उन सभी का और यहाँ प् करतियों आश्रवाद टात करेंगे एवन निवेदन करेंगे संका समाध्यान के कारिकम के लिए दोना हाद जूड लेंगे मेरे शाथ बुलेंगे बिलेंगे है मुनिवर मोस्टो और ऑ्राइए गर्णीर भाड़ कि हम गारिकम का सुखराम करें उसके पहली परमानिक पार से के संच्चत जानकारी दना चाहूंगा शेपाली जी जो कि अमेरिका यूएशे में रहते हैं उनकी तरफ से ये सूचना है जैजिनेंद्र नमुस्तु महाराज श्री जेन एन आराई प्रमानिक पार्सला सभी आई वर्गों के लिए तीन साल के बच्चों से लेकर वयसकों तक आनलाइन कक्चाएं विस्वर में प्रदान करती है इस कारिकम में एनिमेटेड वीडियो कला और सिल्प कहोट और डिजिटल पहेलियों का समावेश है विविन निकलास का समय आप वैप साइट पर देख सकते हैं 23 जितंबर से सारी कक्चाएं सुरू हो रही हैं प्रमानिक भासा की कच्छाओं के लिए पंजी करन हमारी वैप साइट के मादनम से कर सकते हैं या सेम सेवक के रूप में जुड़ सकते हैं हमारी वैप साइट है पावटसाला.com मुनी प्रमान शागरजी.net करवत निवेदन है महरा स्री अपना मार्दसन और आशिरवात प्रदान करन करने की तरपा करें सेपाली जी कोर से बारं बार नमस्तो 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 लेखे 27 तारीक से आप सब लोगों को उसमें बढ़ चल करके भागीदारी लेनी चाहिए और इसकी अधिक लोगों तक जानकारी पहुंचाना चाहिए पूरे प्रमानिक के टीम को मेरा बहुत बहुत आश्रिवा है आज का यह है संकर समाधान का अपन सत्र प्रारम करते हैं और जो प्रेशन पूछना था वे से उसकी शंका का समाधाम तो प्रातर काली प्रोचन से हो चुका है पर फिर भी मैं आप से पूछना चाहती हूं कि अभी सोलर कारण पर चल रहे हैं जो तेड़्धंकर प्रकृति के बंध का कारण है तो गुरुदेव तेड़्धंकर या एक दो भावना भाने से होता है इसके अतिरिक्त जो मेरी विनय थी वो यह है कि आपकी नियमित प्रोचन श्रंकला में प्रत्य भावना के अंतरगत एक द्रिश्टांत हम आपके श्रीमुक से सुनना चाहते हैं जिससे हम अलपग्यों को ग्यात हो कि किस प्रकार किनी त विजुदी तडेव नमस्त गुरु दिए बहुत अच्छा प्रस्ताव आपने रखा है ज़रूर आगे के लिए देखोंगा जहां तक सवाल है तोला करन भावनाओं में कितनी भावनाओं को भाना जरूरी इसमें दर्सन विषुदी जरूरी अकेले दर्सन विषुदी हो जो मुझोच सुब बढ़ में जो हा बोगा नहीं November करने कामने करें अधर्षन बढ़्र अतन्त अवशक व्रुण कामने के लिगए लस्टन बढ़िम अच्ऽून बुद्दी एतन्त आवशक लगभाफ्च आमोस्तो गुरुदे!! डमोस्तु गुरुदे। काच मंदिर महिला मंदल इन दोर और उसके बाद में तयार रहेंगी शिरी मती अंजु जी जेन गुड़गाउं प्रहमानिक जो गुड़ायत इनकी ट्रस्टी भी है और प्रहमानिक पार्ट सालाट लिए बहुत ही अच्छा योड़्दान दे रही है मेरे आराद गुरु को नमोस्तु काच मंदिर महिला मंदल की तरफ से नमोस्तु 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 छुलक महराज जी को एक्छामी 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 गुरुवर के चड़नों में नूर मिलता है सबके दिलों में सकून मिलता है जो भी आता है गुरुवर के चड़नों उसे कुछ ना कुछ जरूर मिलता है जरूर मिलता है ए गुरुबर हमनी आचारी भगवन के मुक्से सुना है संसार के सारे अच्छे कारी पुन्न से होते है् गिरस्त वास्ता में पुन बढ़ाने का सबसे अधिक उत्तम कारण क्या हो सकता है जिसी पूजन करने में, हारदान देने में, परमात्म सेवा में या उप्यास करने में या बैये प्रति करने में गुरुबर संका का समाधान करो देखो गहस्तों के जीवन को पुन्न से ही आगे बढ़ाया जासे जीवन में पुन्न को उपाजित करने के चार आधार पुन्नम जिनेंद परिपूजन साध्यमाद्यम पुन्नम सुपात्र गतदान समुथ्थ्धमन पुन्नम ब्रतानुचरना दुपवास योगा पुन्यार्थिना सततपुन्न समाजनियम जिरेंड़ भगवान की पुजटब जी पात्रदान से दुसरा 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 दुसरण पुन झीवर्वान ब्रतों के पालन् से थीरा पुन ता रुब्राइस कर लेने से चौः पुन जो चारो करे उसको महथा पुन Namostu Guru आण, Namostu Guru आण, Namostu Guru Sirimati Anju Ji Ji जैन, गुर्गा हूं, ट्रस्ती गुनाइथन, और उसके बाद में तयार रहेंगे Hans Kumar Ji Ji जैन, ट्रस्ती हैं, गुनाइथन के Namostu Guru आण, Namostu हो गया, एक सवाल के लिए बोला साँ गुरुदेव एक निवेदन था, सर से ठुकंचन द्वारा निर्मित कांच मंदिर अती प्राचिन महा के सभी श्राओकियों और से निवेदन करता हूं कि आपका आशिर्वात कांच मंदिर को भी प्राप्त हो नमस्तु गुरुदेव नमस्तु गुरुदेव आज परिवार से लेके विश्व अशांती और भाय में जी रहा है बांगलादेश और इज्रायल जैसे घटना है आजकल बहुत जादा देखी जा रही है तो आगामी दस धर्मों में ऐसा हर वेक्ति क्या करे जिससे की विश्व में शांती फैलाने में अपना सायोग दे सके देखे दसलक्षन के पूर बड़ा महत्त पूर्ण सवाल आपने यहां उपस्तित किया सबसे पहले तो हमें यह जानना चाहिए कि विश्व में एक मात जैन धर्म ही ऐसा धर्म है जिसमें उदात जीवन मुल्यों को इतनी अधिक पतिष्था और महत्त दिया गया दसलक्षन जिसे पर्यूशन पर्व के नाम पर भी जाना जाता है जैन परंप्रा का महान पर्व माना गया है इसे पर्व नहीं परवाधी राज कहा जाता है जैसे पर्वतों में सुमेरू तिर्थों में समेज सिखर तो पर्व में पर्वाधी राज पर्यूशन पर्व, दसलक्षन पर्व को माना जाता है धर्व के दसलक्षन इसमें है और विश्व का इकलावता एक पर्व है जिस पर्व में लगातार दस दिनों तर छमा, मृद्धता, रिजुता, पवित्ता, सत्त, सैयम, तप, त्यार, ममत्त, रहित्ता और ब्रम्मचर जैसे उदात जीवन मुल्यों की पूजा की जाते मेरी समझ में विश्व की किशिवी परंपुरा में जीवन मुल्यों की आराधना का ऐसा कोई परवने है ये जैन धर्म की आध्यात्मिक पक्ष का इस पष्ट उद्गोस और उधारन है जिसमें सभी लोग दस दिनों तर इन गुनों की आराधना करेंगे और जिनकी हम दस दिन आराधना करते हैं यदि वो हमारे जीवन में आ जाए तो हमारे जीवन का ही काया पलट हो जाए सबसे पहला धर्म च्छमा है और आज दुनिया में इसी च्छमा को फॉर्गिबनेस के रूप में प्रचारिज किया जा रहा है च्छमा हमारे भीतर के धृति और सहिष्णु ताका दोतक है जिस मनुष्य के हृदय में जितना धैर हो और जो मनुष्य जितना अधिक सहिष्णु हो वो उतना अधिक च्छमावान हो सकता है और जिसके अंतरग में जितनी गहरी छमा होती है वो उतना ही पराक्मी होता है आज पूरे विश्व में इस छमा भाव को विक्षित करने की जरुवत है व्यक्तिक इस्तर पर जब हम छमा के भाव का विकाश करते हैं तो उसका असर समाजिक इस्तर पर होता है और वैक्तिक और समाजिक इस्तर से बढ़ते बढ़ते हम सामुदाइक इस्तर पर बढ़कर इसे बैश्विक इस्तर पर भी स्थापित कर सकते हैं आज परसपर में जो खीचा तानी है उसे दूर करने के लिए हमें सहिशनुता का विकास करने की जिरुवत है और सहिश्टचा का विकास हम बहुत आसानी से कर सकते हैं बसरते च्छमा भाव हम सब के भीतर प्रकट हो इसी तरह मृधुता हमारे अहंकार के विशज़न के बाद प्रकट होती जब तक हमारे अंतरंग में अभिमान पलता रहेगा हम लिजता का विकास नहीं किर पाएंगे अर लिजता का विकास करने के लिए हमें अहंकार का विशर्जन करना जिदुरी है जितनी भी डुनिया में लडाईञा है हम देखे घर परिवार से लेकर संसार तक वह सब अहंकार की लडाई है यदि बेक्ति अपने अहंकार का भी सर्जन कर दे तो हम इन समश्याओं का बहुत आसानी से निरान कर सकते हैं इसी तरह तीसरा धर्म है आर्जो धर्म जो सरलता को बताता है बेक्ति अगर अंतरंग से सरल हो जाए उसके हिदय में किसी तरह का कपट और कुटिलता का भाव सेश न रहे तो संसार में किसी भी प्रकार की कोई दुरवस्था आही नहीं सकती ये सारी चीजे हमारे अंदर के कपट पून वृत्ति के कारण है जिसमें छल, धोका, विश्वास, घात, धुराव, छीपाव जैसी वृत्तियां उभरती है और वो समस्याएं उठपन करती है अपने इस प्रकार की समस्याओं का निदान हम धर्म के माध्धम से कर सकते हैं चौथा धर्म है सौच धर्म सौच सुचिता का जो तख है सुचिता यानी पवित्ता दरशल हमारे अंदर के, अंदर में पलने वाली लोब की भृत्ति ही हमारे मन को मलिन बनाती है जो विखती अपने लोब पर नियंत्रन लाता है वो अंत्रंग से पवित्ता को विक्षिद करता है आज जिस प्रकार की लिपसा एक दूसरे केप्रती बढ़ रही है वहा हमारे जीवन को मलिन बना रही है उस मलिनता को दूर करने के लिए हमें अपने लिपसा की वृत्वी को नियांतित करना अपैछित है और इसके बाद जो वेक्ति सत्त के प्रति समर्पित हो जाए, सत्त निष्ठ बनना सुरू कर दे, तो इस तरह की दूधाएं कभी आएगी नहीं सहियम भी आज हम सब की जीवन में बहुत ज़रूरी है, जिसमें सबसे बड़ा सहियम है, भावनाओं पर नियंत्रन आज हर वेक्ति भावनाओं के आवेग में बह कर कुछ भी करने की इस्तिति में आ जाता है, तो यह हमारे जीवन को पीछे ले जाता है, हम सत्त के प्रकास में सहियम के साथ जिने का भ्यास करें, तो हम वेक्तिकत इस्तर से लेकर सर्व इस्तर पर अपने जीवन को वेवस्तित करने में समर्थ हो सकते हैं इसी तरह तब त्याग और आकिंचन और अंत में ब्रह्मचर ये हमारे दस धर्मों के अंग हैं आपने पुछा है ऐसे समय में हम बैश्वी की स्थर पर कैसे काम कर सकते हैं वेक्ति को तबश्वी होना चाहिए उचे मनो बल का धनी होना चाहिए और तबश्वी होने का मतलब है कष्ट सहिष्णू हो अगर वेक्ति कष्टों को सहना सुरू कर दे तो अपने जीवन में बहुत बड़ा बदलाव है और करा जा सकता है और त्याग का मतलब उत्सरग की भावना अपने पास जो कुछ है उसका अंस दूसरों को देने की तत्परता यदि हमारे मन में आ जाए त्याग की भावना जो जो बड़ती है हदय में उदारता का विकास तो होता है और जैसे जैसे उदारता बड़ती है विसालता भी बड़ने लगती है आज विस्व को इसी उदारता पूर्ण विशालता की जरुष है ताकि संकीन मन वृत्ती से उपर उठकर हम विस्व के कल्यान की बात को सोच सके समच सके और इसके बाद है आकिंचन यानि ममत का भाव स्वामित के भाव का भाव अगर विक्ति अपने अंदर इस तरह के ममत और स्वामित की बुद्धी से अपने आप को बाहर निकालता है तो किसी प्रकार की खीचाता नहीं रहेगी नहीं और उसके बाद जो सेश बचेगा वो ब्रह्म है यानि अपने सभाव में रमन पूरे विश्व को आज सभाव में रमने की जरुवत है बिभाव में रम रहा है इसलिए ये बिशंगतियां खड़ी हो रही है जब विश्व सभाव में रमेगा तो सब जिजे अपने आप आना सुरू हो जाएगी आज हम यही चाहेंगे कि बिश्व में इस तरह की भावनाओं का प्रशार हो हम इसे ब्यापक तरीके से बताएं कि इन भावनाओं को वेक्ति वेक्ति की इस तर पर आत्मसाथ करने की प्रेड़ा दी जाए बैस्व किस्तर पर इसके अलग अलग प्रसिक्षन के कारिकम संचालित किये जाए औजित किये जाए ताकि लोगों के हृदय में एक आध्यात्मिक दिश्टिकोन प्रकट हो और वे अन्य बातों को गौन करके इन जीवन मुलों को प्रात्मिक तादे तो मैं समस्ता हूँ इन सारी समश्चाओं का ब्यापक निदान हो सकता है हम सब को चाहिए कि इस परिशन परो को केवर अपने पूजन पाठ तक्सीमित करने की जिगा इसे ब्यापक स्तर पर प्रचार प्रचार करें और इसे अपने जीवन के परिवर्तन का एक आध्यात्मिक माध्यम के रूप में प्रचारित करें तो बहुत बड़ा बदलाव भटित हो सकता है अपने बीच में सेल के पूरू डायरेक्टर हंस रजनी जी जेन नोईडा से जो नोईडा में रहकर भी व्रत्ती जीवन जी रहें और उनके साथ में आमिता जी जेन जो पहले एस्टी जेन साब थे वो भी गुनायतन में रहे जोड़दार कालिये से उनका स्वागत अभी दन करते गुरुवर के आशिरवाद से वहाँ पर व्रत्ती जी प्रतिमाधारी रहकर अपना जीवन यापन कर रहे हैं अपना प्रस्त करने उर्श के बाद में तयार रहेंगे जो नायतन के सिरोमनी से रक्षट दिनेश जी रेखा जी गंगवाल मुंबई नमोस्तु महारशरी महारशरी मेरा प्रशन है कि ग्रिस्तों के लिए समता भाव रखने के लिए क्या गं खाना आवशक है गं खाना आवशक है गं की गं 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 खाना ग्रिस्तों के लिए ग्रिस्तों के लिए ग्रिस्तों के लिए फिर से बोलो गरिष्टों के लिए समता भाव रखने के लिए क्या गम खाना आवशक है या केबल प्रारंबिक भूमिका में ऐसा होता है देखो गम खाना भी आवशक है गम खाना भी आवशक है और नम जाना भी आवशक है समझ गया है जीवन का मजा लेना है तो कम खाओ गम खाओ और नम जाओ ज्यादा भोजन सरीर पर भार बनता समझ गया है इसलिए कम खाने में अपने को संतोस रखना चाहिए और उसका असर हमारे सारिरिक मांसिक दोनों इस्थितियों पर पड़ता है आप स्वैम अनभव करके देख सकते हैं कम खाना मतलब ठूस ठूस कर नहीं खाना मुलाचार में लिखा है मुनियों को कि अपने भोजन को अगर लेते समय क्या प्रमान रखो एक हिस्सा ठोस पदात से भरो दो हिस्सा तरल पदात खासकर पानी से भरो और एक हिस्सा खाली अभी जल और चौथा भाग खाली रखो एक अपने का प्रमान है एकदम अपने में तो उटके खड़ नहीं हो पाओगे पर इतना जादा खाओगे तो भी उटके खड़ नहीं हो पाओगे तो उतनाई खओ जिस्में दौड सको चल सको तो गंगाना गंगाना और नम जाइन नमोस्तु माराज़ जिनेश जी रेखा जी अंगवाल जिर गुनायतन कि पिसी रूमनी सरक्षा के और रहते साथ में रेणू संदीब जी बढ़ जयाके और अबा कमल जीकाला मुंबई और उसके बाद में तयाद में तयार रहें कि मदनलाली रोशन जी बढ़ जाते जो पु माराज, दुनिया में किसी का कोई नहीं है, बेटा बहु की अमानत है साधी के बाद, बेटी दामात की अमानत है साधी के बाद, और सरीर समसान की अमानत है, तो माराज, माता पिता फिर किसकी जिम्मेवारी या किसकी अमानत हुई या किसका दायत हुआ? बिल्कु ठीक करे रहे हैं बेटा बहू का, बेटी पती का, और सरी समसान का, और मावाब किसकी अमानत है, समझ लो वो कहेंगे नहीं बचे आज कर, मैं एक बात कहना चाहता हूँ, अपने जीवन को उचा उठाना चाहते हूँ, तो किसी की अमानत मत बनो, खुद की अमानत को पहचाना, किसी की अमानत बनकर के जीयोगे, पर मुखा पिकषी बने रहोगे, पूरी जिंदगी, दुखी रहो, खुद की अमानत पहचानोगे तो कभी पराव लंबी पन नहीं आएगा और अपने जीवन का पत्प्रसस्त कर सको इसलिए अपने जीवन को बेहतर और सुन्दर बनाना चाहते हूँ मैं अक्सर कहता हूँ कि प्रतेक गहस्त को अपने जीवन के प्रारंभिक दौर में अपने गारहस्तिक दाइतों की पूर्ती करनी चाहिए और उन्हें पूर्ण कर लेने के बाद स्वैम के उत्तर दाइतों को पूरा करने के लिए कतर बिद्ध कटिबद होना चाहिए अभी तक मैंने जो जिया वो संसार के लिए जिया अब मुझे केवल और केवल अपने लिए जीना ऐसा मनोभाव अगर अंतरंग में विख्षित हो जाए तो कहीं कोई जरुवत नहीं होगी इसलिए किसी की अमानत बनने की जिगा खुद की अपन अमानत को पहचानना ही सरसेष्ट रास्ता मदनलाल जी रोसन जी बढ़ जातेया अजनास और भी अजनास जो भी मानभाव आए हैं एक साथ खड़े हो जाएंगे उनके साथ में और इस पूरे पूरे चातुरमाश के मुखे यजमान मुकेश जी पाटो दी हमारे दुरलफ परमपुजे दुरलफ सागर जी माराज के पिता सिरी मदनलाल जी बढ़ जातेया का वहाँ जाकर और साथ में रहेंगे दिलिप्ती डोदा भी वहाँ पहुंच जाएं और प्रस्न करेंगे रोसन जी बढ़ जातेया बराता परमपुजे दुरलफ सागर जी माराज और उसके बाद में सिरी मती चंद्रकला जी पाटनी राची तैयार रहें समस्त मुनी संके चर्ड़ों में बाराम बार नमस्तू मुनी सिरी मेरा प्रेश्न है समाज में दो प्रकार के वेक्ति है एक तो वो है जो प्रते दिन सुबह अभीशेक पुजा करने जाता है और शाम को जाके स्वाध्याय आरती वगरा करता है और घर लोटा आता है इसके अलावा उसको समाज के किसी चीजों से किसी भी बातों से कोई मतलब नहीं एक वेक्ति जो है वो ये सब कुछ तो नहीं करता है पर समाज के हर कार में मुनी सेवा में विहार में आहर में सभी में आगे रहता है तो कौन वेक्ति जादा पोनने कमा रहा है देखो जो पूजा कांतात्म को उत्तर दुना दोनों पुन्य कमाभी शकते हैं और दोनों पुन्य से बंचित भी रह सकते हैं महराज ये कैसे होगा पूजा पाठ को केवल एक रुटीन बना कर करे और उपरी मन से करे तो वो पुन्य से बंचित होगा उसकी क्रिया मात क्रिया रह जाएगी पुन्य ने और इसी तरह सावाजिकार या सादू संतों की सेवा को वो अगर अहंकार से प्रेजित होकर करेगा तो पुन्य के स्थान पर परजित करेगा इसलिए मैं सला दूँगा कि कोई भी गहस्त लोग जो भी कायर करें डूप कर करें मन से करें और जब मन से करेगा तब उसका सुपर नाम आएगा इसलिए मन से करने की कोशिश करनी चाहिए हम यदि पुजा पाठ की क्रियाएं करते हैं तो उसमें अंतर मन को जोड़ें भाव से करें यह महान पुण्य कारन बनेगा और समाजी कारिया गुरूव की शेवा करते हैं तो उसे अपनी पूजा मान करें करें दोहरा पुण्य लाग होगा भाव विशुद्धी के अभाव में पुण्य पार्जन नहीं है मुष्त भगवान श्रीमती चंद्रकला जी पाटनी राची को मैं बुलाओं उसके पहले आज अपने बीच में इस सत्र में सिट्षा से जुड़ेवे कुछ विशेश चेहरे और कुछ विशेश जुनून लेकर यहां पर गुरूर चरणों में उपस्तित हुए हैं और क्या करना चाहते हैं वे तो खुद अपने मुठ्षे भोलेंगे और गुरूर चरणों में प्रस्नी भी करेंगे नमस्तों माराद जी आप सब लोगों को ये विधित है कि 5 सेतंबर का दिवस शिच्छा जगत के लिए बहुत महत्त्पूंद है 5 सितंबर को संपुन देश सिच्छक दिवस मनाता है इंदोर के विद्यालेईन, महाविद्यालेईन, विश्विद्यालेईन सिच्छक एवं सिच्छक गण धर्म प्रभावना समीती के साथ जुड करके 5 सितंबर को पुझ गुरुवर्ग आपका मारदर्शन प्राप्त करने के छुक है वर्तमान परिद्रश्य में सिच्छा की भूमी का और राष्टी सिच्छानीती के क्रियानवन में कौन से सार्थक कडम उठाए जाएं जिससे धर्म और समाज और राष्ट का लाव हो इस संदर्म में चर्चा और आपकी मारदर्शन के लिए हम सब सिक्षगण यहां उपस्तित होना चाहते हैं इसी दिवस पर हम भारती ज्यान परंपरा के संदर में भी आपका बारदर्शन प्राप्त करेंगे पूजी गुरुवर् बहुत अच्छा प्रस्ताव है अगर सभी सिक्षगण एक साथ एकत्त होकर इन विश्यों पर चर्चा करने आते हैं तो मैं समस्ता हूँ एक अदम स्वागत योग है और मैं धर्म प्रभावना समीति से कहूंगा कि इस कायरिकम को इन लोगों से विचार विमर्ज करके अच्छे तरीके से आयोजित करें और पांस तारिक के संका समाधान के कायरिकम को बिशेश रूप से यहाँ पर आयोजित किया जाए आपका प्रस्ता बहुत अच्छा है क्योंकि सिक्षग हमारे पूरे पूरे समाज के निर्माता है बरतमान में सिक्षा के छेतर में अनेक बकार की चुनोतियां और विशंगतियां भी आई है तो उन सब के निवारन के लिए और उन सब पर ब्यापक बिचार विमस आवश्चक और अपिक्षित है आपने जो भी बिंदू रखा है जरूर उन सब पर प्रकाश डालेंगे 31 को कल है कल है कल हैं इंजिनिर्स का सारे जैन अज़िनिर्रिंग सोसाइटी के सारे लोग इहाँ आईगे और कल का संका समाधान मुख हुप से उनके ही लिये समगपित होगा तो कल का सत्र भी लंबा सत्र होगा और जयसे पहले चाटब एक अटेंट्यं बगोएट सा Bye और र सार हैं और उसी प्रिकार हने वाले दिनों में डाक्टर्स भी आना चाहते हैं मद में सारे सिक्षा वी जाएंगे एक अच्छी पहल है और ये प्रिक्रिया आगे भी चलते रहे तो और अच्छा होगा सभी वास्रा नमस्त भारा मेरा एक प्रश्ण भी है गुरुवर हां बोल से गनित का विशे दिगंबर परंपरा के ग्रंथों में प्राप्त होता है मुझसे लोग कहते हैं कि अस्टमी चतुर्दसी संक्रांतिकाल अत्वा निशुद तिथियों में आपको इन ग्रंथों का अध्यन पठन पाठन नहीं करना चाहिए दूसरी बात ये आती है कि तो स्वाध्याय का मंगलाचवन कर पाते हैं और ना निश्ठापन करते हैं क्या इस कारण से मुझे और पढ़ने वाले विद्यार्थियों को कोई दोश लगता है और यदि हां तो उसका क्या प्राश्यत पहले तो मैं चाहूंगा एक बार डाक्टर अनपम जी का जोर दार करते हैं करें बरतमान में हमारे समाज के इकलोते ऐसे विद्वान हैं जो जैन गनित की संपून प्रक्रिया को सोथ खोज के साथ आगे बढ़ा रहें पहले डाक्टर एलसी जैन थे और पोफेसर गिल सहाब थे उन्होंने जैन गनित पर अपने सोथ के काईर की शुरुवात की और बैस्विक पठल पर इस बात को स्थापित किया कि जैन धर में जो गनिती ये प्रक्रियाएं हैं वो भारत की बड़ी प्राचीन तम बिरासत है और दस्मलाव प्रणाली के जनेता प्रणेता जनक तो महावीराचार हुए वही हुए ना और इसे विद्वानों ने बहुत बड़ा योगदान है अले एक करंथ है जिसमें सुक्ष्मतम गनिती ये विवेचना है और आप इन गनितों को जब समझेंगे तो आप खुद हत्वरभ रह जाएंगे मैं बीच में एक प्रसंग आम जनों के लिए देना चाह रहा हूँ ताकि लोगों का जैन गनित क जैन जगत के एक बड़े बिद्वान हुए है पंडित रतन चंद मुकतार थे हूने हिंदी भी धंग से नहीं आती थी वे अंग्रेजी और उर्दू पर अधारी थी उनका पाठेक्रम था साहानपूर के निवाशी थे पर बड़े मिधावी थे बड़े और संसकार सील थे उन्होंने जैन वांगमे का इतना गहरा अध्यन किया कि विद्वत जगत में उन्हें रिफरेंस बुक के नाम से जाना जाता थे वो इतने अधिकारी विद्वान थे कि कोई भी बात आए तो बड़े अधिकार पुरवक वो कह देते थे कि अमुक बात अम गंध के अमुक प्रिष्ट पर अंकी थे उनके एक शिष्ष थे अनिल गुपता एक बार जब वो गुमट सा राधिक पल रहे थे तो देखा इसमें गणीती ये भी वेचना है तो अनिल गुपता ने का ये गणीत में क्या रखा आज तो इतने एडवांस सब कुछ हो गया आप इस गनित में कहा उल जे तो उन्होंने का ये पारमार्थिक गनित है पारमार्थिक गनित में क्या रखा है पंडी जी सहाब को अच्छा नहीं डगा उन्होंने कहा देखो तुभारी बात का उत्तर में बाद में दूंगा पर मैं तुम्हें एक सवाल देता है इसका उत student, mathematics से, और उसको उन्होंने एक सवाल दिया, कि वह संख्या बताओ जिसमें दस जोडने पर पून वर्ग हो और दस घटाने पर भी पून वर्ग हो, ऐसी संख्या, जिसमें दस जोडे तो पून वर्ग और दस घटाए तो पून वर्ग, बहुत माथा पच्ची किया, हल नहीं ह पूछ के आना, प्रोफेसर ने माथा पच्ची की, समझ में नहीं आया, दूसरे दिन आया, रॉंग कोश्यन, पंडी जी ने, कहा कि रॉंग राइट में नहीं जानता, मैं तुमें अभी बताए देता हूं, वह संख्या है छबीश, जिसमें दस जोडोगे छतिश होगा, प इससे वो अनिल गुपता इतना प्रभावित हुआ, कि उनके मार्ग दर्स्तन में न केवल जैन गंतों का अध्यन किया, अपितु जैन धर्म को स्विकार किया, और आज भी एक उच्चा अधिकारी के रूप में हैं, और जैन साबक के अनरूप अपना जीवन जीर हैं, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, सुना हो, तो हमारे सास्त्रों में ये सब बाते बहुत सुक्ष्माती, सुक्ष्मरीती से निरूपी थे, आज कल की पीढ़ी इन सब बातों को नजर अंदाज कर देती है, स्वाधाय सी लोग भी जब गनिती प्रसंग आता है तो पन्ना कि लोगों को इनमें अपनी अभी रुची जगानी चाहिए, और आज के जो भी बच्चे जिनकी थोड़ी भी गनित में रुची आपकड़ है, उन्हें इन गन्तों का भी अभ्यास करना चाहिए, बिने के साथ पढ़ने पर सब बाते समझ में आती है, और जिनको इस तरह की गनिती ये प्रक्रियाइं समझ में नहीं आती, उन्हें डाक्टर अनुपम जेजन जैसे लोगों का संपर्क करना चाहिए, और इन्हें थोड़ा परेशान करना चाहिए, ताकि ये भी रिफ्रेस्ट बने रहें, यदि ऐसा करेंगे, तो हमारी ये बिरास्त आगे जब मैंने गोमठ सार पढ़ा था, और अनुलोम बिधी, प्रतिलोम बिधी, अनुलोम बिधी की पुरी प्रक्रिया को देखा, तो मैं खुद हत्प्रभ रह गया, कितनी सुक्ष्व विवेचना हैं, और अलग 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 चीज़ जो दी है, बहुत सुक्ष्माती सुक्ष अलगी नहीं होती, इसे लोग इनकी उपेक्षा करते हैं, लेकिन ये हमारी सांस्कितिक विरासत है, इसे सब्हालना हमारा धर्म है, रुची पुरवक सबको, गनिती ये सास्त्र का भी अध्यन करना चाहिए, करना नियोग के गंत को ही गनित सास्त के नाम से जाना जाता है, और आप सब सुनकर के आश्यर करेंगे, हमारे आए एक गन्त ही है, जिसका नाम ही है, गनित सार संग्र, खुब गनित का वजब मोचन, और इतना ब्यवस्तित कैलकुलेशन, जो पढ़े, समझे, सब चीजों को बहुत आसानी से समझ सकता है, तो ये तो बात हुई, आप सब के लिए एक प्रेरणा के रूप में, कि आप गन्तों का अध्यन करने में अपनी रुची बढ़ाए, और गनितिय प्रणाली को भी ठीक तरीके समझने की कोशिश करे, बहुत सारे रिसासेज भी हुए है, अनुपमजीर के मारदर्सन में भी हुए, उन्होंने खुद भी प दास्तों के नुशार तो यह नहीं होना चाहिए, और इनके फल भी बताए है, अश्टिमियों में किया गए आध्यन गुरु सिच्छे के वियोग का कारण बनता है, अब सिध्धान्त गन्तों का आध्यन बिल्कुल ना करें, अब क्या करें हमें तो बहुत कुछ करना तो हमारे हाँ सिध्धान्त गन्त का अर्थ क्या दिया यह समझना चाहिए, सिध्धान्त गन्त यानि सुत्र गन्त यानि जिसका स्चीधे द्वादसांग से संबाद, उसमें आचार बीडनंदी ने आचार सारे में लिखा है, सिध्धान्त आराधना, सिध्धान्त वाचने गुमाठषार काल सुद्धिर मता शुते पुरान आराधन गंत पुरान गंत पंच संग्र आदिक गंत इसे गंतों को गंत ना में onlyफ ती शहत्य वह स्थ ओधसमे के स्विध्य सूद्धिटय है लेकिन सिद्धान्त गंत में मूर्त शठकन डागम कैसा है प्राभश जैसे गंत है उनको देखना चाहिए जहां तक मंगलाचरन का सवाल है ब्याख्यान के कब में मंगलाचरन करने में बहवारी कटनाई आपको आ सकती है पर ओम नमः करके आप अपनी शुरुवात कर सकते हैं ओम नमः सिद्धेव्या करके अपनी शुरुवात कर सकते हैं और द्रबनी तो भाव नमन करके अपनी शुरुवात कर सकते हैं इतना बिने तो करें ही ओम नमः से शुरुवात करे और ओम नमः से अंत करे या सरस्वत् आप सरूमम भी कर सकते हैं, एट कpson एंजमें भी कर सकते हैं, यही आपकी जिन्मानि कि बंदन होगी इसले मंगलाचरन और समयापन करने का प्रेद क्यास जरूर करनाा स्थ cur yeah Church rocky autonomousma spillart containedhof इल्यांट भादना दिए Hal now मेरी तरफ से जगत के सबजियों की तरफ से मुनिराजों के चरणों में नमस्तु छुलक जी महाराज के चरणों में इच्छा मी महाराश्री इंसान का बोलना भी बड़ी बात नहीं है और चुप रहना भी बड़ी बात नहीं है इंसान को कब बोलना चाहिए और कब चुप रहना चाहिए ये विवेक लगाना बड़ी बात है तो इस विवेक को कैसे जागरत करें बहुत अच्छी बात कहीं बोलना बड़ी बात नहीं चुप रहना बड़ी बात नहीं है बड़ी बात है कब बोलना और कब चुप रहना इसका विवेक जगाई आपने पुछा ये विवेक हमारे अंतरंग में कैसे प्रकट हो विक्तिक जब भी बोले तो बोलने के बाद कुछ पल के लिए समिक्षा करे कि मैंने जो बोला हो सही बोलाया नहीं बोला और सही जगापर बोलाया नहीं बोला और जब चुप रहे तो चुपी के बाद भी ये विचार करे कि यहां मेरा चुप रहना कितना सही है और कितना गलब यदि हमने सही बोला है तो तै करे कि अब जब कभी भी मौका आएगा हम ऐसे प्रसंग में ऐसा ही बोलेंगे और यदि कुछ गलत बोलने की बात आगई या गलत जगापर बोलने की बात आगई अपने मन को एक कमांड दें कि नहीं आएंदा जब कभी ऐसी सिच्वेशन होगी तो हम ऐसी बातों की पुनरावित्ती नहीं करेंगे इस से हमारे अंदर एक जाग रुखता है जहां हम चुप्पी रखें अगर चुप्पी सही समय पर और सही स्थान पर है तो अपने मन में धाना बिठाएं कि जब भी ऐसी सिच्वेशन होगी ऐसी जिगा में चुप्पी में ही भलाई है हमें चुप्पी साथनी लेकिन जहां हमारी चुप्पी से स्वपर का अहित हो रहा है और हमें लगता है यह चुप्पी मेरे लिए कहीं गलत बन गई तो उसके लिए तुरत अपने मन को एक कमांड दे कि आने वाले दिनों में जब भी ऐसी सुचुएशन होगी मुझे अपनी बात करनी है मुझे बोलना है कहां बोलना और कहां चुप रहने का अनभव हम प्रात कर सकते हैं और अपने बिवेक को जागरत करा जा सकते हैं आज अपने भीच में गुना से अने को समाधियां जिनके निर्दयसन में हुई एक बार जोड़दार तालियों से दिदी का स्वागट करें और चाहूंगा कि उनका सम्वान सिरोमनी सरक्षण सुनिता दिदी और चंदर कलाजी पातनी वहीं पर उनका सम्वान कर दे मन्च परसी और दिदी अपना प्रस्ण कर रही है उसके बाद में तैयार हैंगे महंदर कुमारी जैन गंज भासोदा नमुस्त वगवन मन्चा सीन सीनों मुनी राजों के चरणों में नमुस्त वो सभी छुलग जी को इच्छामी वगवन हम पहली बार सराक्षेत्र जा रहे हैं तो हम सबको वहाँ क्या करना चाहिए हमको कुछ भी नहीं मालूम एक बात दूसरा जो दर्शन विशुद्धी भावना है तो उसमें सात्तत्व छैद्रव्यादी का बताया है और आजी आचार भगवन का प्रवचन सुना उसमें उन्होंने कहा कि प्राणी मात्र के लिए दया ये दर्शन विशुद्धी है तो इन बातों को हम कैसे समझें पहले तो मैं चाहूंगा एक बार भगवन जी का जोरदार करतल जनी से अधने में करें अभी जैसा महराजी ने का अनेक लोगों की सनलेखना आप ने कराई है और अभी अभी दिल्ली में चेतन दास जी की सनलेखना अन्ति के दिनों में इनका बहुत महत्तपूर योगदान और मारदर सनला आपने दोबात की सराक्षेतर में आप लोग जा रही है धर्म प्रभावना के लिए जा रही है और यही भाव रखें कि हमें धर्म की प्रभावना करने है वो हमारे भाई हैं उन्हें धर्म का बोध कराएं तत्तो का ग्यान कराएं और विशुद्य तया केवर धर्म की पाट कुलाएं बाकी बाते ने जिससे वे अपने जीवन के मर्म को जान सके और जीवन का पत अच्छा बना सके दर्सन विशुद्धी का जहां तक सवाल है गुर्देव ने बिल्कुल सही का जीव देया सम्मेक दर्सन निर्मल सम्मेक दर्सन का नाम मातर दर्सन विशुद्धी नहीं है बिश्व कल्यान की भावना से अनुप रानित विशुद्ध सम्मेक दर्सन का नाम दर्सन विशुद्धी इसे जिगत कल्यांग जिसके हिदय में प्राणी मात्य के प्रति दयार करना का भाव होगा वही दर्सन विशुद्धी जैसी परनाती से भर सके मेहंदर कुमार जी जैन गंज बासोदा और उसके बाद में तयार हैंगे देवेश कुमार जैन केशली सागर मेरा प्रिशन विश्यार जी है कि मैंसे कुछ माई पहले केरिटनेल लेवल्ल कृति की समस्या है जिससे मेरा केरिटनेल लेवल 9542 हो गया था यो इसके बाद डाइलेसिस पर हो गया थे लेकिन मैंने डाइलेसिस नहीं करकर जो भी उनने दवाएं दी और आपका भावनायोग क कारिकम देखकर मुझे यसा लगा कि मुझे भी भावनायों करना चाहिए और जो मैंने सोबह सोबह चालू किया उससे गुरुदे मेरा क्रिटनल लेवल कल की स्थिति में 6.35 हो गया है और हीमोगलोवीन भी 11 के आसपास पोच गया है बस इतना ही कहना चाहूंगा भावना एक बहुत अच्छा बैम या उसको करने से सबको अच्छा लाब बिलता है बहुत दूरा आप अभी डायलेसिस करा रहे हैं नहीं माराजी बिल्कुल नहीं और क्रिटनायन आपका 6.4 हो गया बहुत सुंदर बहुत सुंदर ये देखे यह क्रिटनायन के दूसरा उधारने एक स नहीं का बोल रहे हैं आप इसी चरह करते रहे हैं और अपने चीकित सा भी करते रहे हैं निशित आपको और लाब मिलेगा और उखो भी प्रेडनायन बहुत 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 आशिदा देवेश कुमार जी जैन केसली सागर और उसके बाद में मनानी जैन राजवाड़ा दर्शन में क्या अंतर होता है और जैन दर्म और जैन दर्शन में हम कैसे विवीध करें दर्म और दर्सन में होता ही अंतर जितना आचार और विचार में धर्म हमारे आचारात्मक पक्ष को प्रकट करता है तो दर्सन हमारे पैचारिक प्रिष्ट भूमी को अभिवेक्ट करता है समझ गया है धर्म को हम पैर कह दे तो दर्सन को अपनी रीड कह दे जैसे पैरों के बिना हम चल नहीं सकते तो ऐसे रीड के बिना खड़े नहीं हो सकता समझ गया है आचार ही हमारे विचारों को अभिवक्ती देता है पर बिना विचार के आचार भी टिक नहीं पाता इससे धर्म और दर्सन दोनों एक दूसरे के पूरक समझने चाहिए समझ गया है जैन धर्म है जैन अचार अहिंसा मुलक आचार है। जो हमारे जीवन को उन्नत बनाने का दास्ता बतागी Mahan Dalih Jaina Rajwadar Indore और दोने के आट में कि अश्टमी चतुरदशी अश्टानिका और पर्यूशन ये सब अपने पर्व हैं लेकिन आजकल की जो युवाएं हैं वो इन सब को नहीं मानते अश्टमी क्या चतुरदशी या रात में खा रहे हैं अना मलब सारे कंद भी खा रहे हैं तो इससे हम सब मलब हमें कैसे मतला ब पर्व के रूप में जाना जाता है और अश्टमी और चतुरदशी के दिन विसिष्ट सेयंप अनुष्ठान हमारे हां किया जाता रहा है धार्यू के माननेता है कि अश्टमी अश्टकर्म के नासकार चतुरदशी 14 गुनस्तानों से पार उतने का पती कि लेकिन इसके पीछ एक विज्ञानी कारण एक साधक कोई साधना के मार्ग पर चलता है तो उसे अपनी शक्ती और परिस्तिती के अनुसार सैयम की आराधना करनी होती है जैन धर्म को मूर्ता अहिंसा सैयम और तप मूलक धर्म अपने जीवन को उचा उठाने के लिए हमें अहिंसा सैयम और तप का मार्ग अपनाना चाहिए नित्त प्रती अपते जीवन में हम सैयम तो रखे ही लेकिन उस सैयम का अभ्यास बढ़ाने के लिए हमारे हाँ खुश तिथियां ऐसे निश्चित कर दे कि बाकी दिनों में हम करे या ना करे अश्टिमी चत्र जैसी जैसी तिथि को सास्वत तिथि मान कर उस दिन हम सैयम रखे उपवास करे एकासन करे और इतना भी नहीं कर सके तो इस तिथि को एक पवित्र तिथि मान कर अपने खान पान में सैयम रखे यह हमारी सापताहिक तिथियां है जिससे हमारी परंपरा जुड़ी भी है, हमारी सांस्कृतिक पहिचान जुड़ी है आज भी अनेक ऐसी परंपरा हैं, जिन में किसी में सुक्रवार, किसी में रवीवार उनका विशेश दिन माना जाता है लेकिए जैन धर्द में अस्टमी और चत्रदसी को जो विशेश ती थी के रूप में मानने किया गया इसके पिछे एक बड़ा बैग्यानिक आधार देखने को मिला मैंने एक सोध लेक पढ़ा था वो उस लेक में एक बड़ी गहरी बात दिखी थी वो सोध मुखतया अमेरिका में रहने वाले लोगों के उपर किया गया था अमेरिका चुकि एक सीथ कत्रिवंधी ये देश है और वहां सर्दी के सिकार लोग ज़्यादा होते है तो वहां उसके उपर एक सोध किया गया और उस पर आधारित लेख मेरे पढ़ने मैया उन्होंने लिखा कि जैसे धर्ती पर दो तिहाई जल भाग है और एक तिहाई ठोस भाग वैसे हमारे सरीर में दो तिहाई जल तत्व और एक तिहाई ठोस तत्प रहता है जैसे चंद्रमा की कलाओं से समुद्र का जलस्तर घटता बढ़ता है वैसी चंद्रमा के प्रभाव से हमारे सरीर का जलस्तर भी घटता बढ़ता है चंद्रमा हमारे मन को प्रभावित करता है मन से हमारे सरीर के जलस्तर में व्रिद्धिहानी होती उन्होंने एक डाइग्राम बनाए था उस डाइग्राम के अनुशार अश्टिमी, चतुर्दसी, पंच्छिमी, एकादसी और पंद्रस इन तिथियों में जल तत्त को पूर्ण उफान पर बताया था और उसमें लिखा कि इन दिनों हमारे सरीर में जल तत्त की विशेश वृध्धी होती है और यदि इन दिनों हम उपवास करें तो हम सर्दी के सिकार कम होंगे उसमें उन्होंने विशेश टिपने लिखे कि इसी लिए भारती परंपरा में खास कर जैन परंपरा में इन दिनों उपवास का विधान किया गया उपवास नहीं तो एकासन एकासन भी करे तो हरी न ले ताकि सरीर में कम से कम जलतत तो हाए और उससे हमारे सरीर का रासमेंट कम से कम तर हो समझ गया है तो इसको हम इस अर्थ में लेते हैं कि अजनत इच्छियों में उपवास करने की अपिक्छा यदि अस्टिमी और चत्रजशी को हम चुनते हैं तो इससे हमें गर्मी कम बढ़ेगी क्योंकि नैसरगी रूप से सरीर में पानी का उपान जदा है तो यह हमारा एक अभ्यास है और यह अभ्यास सबको करते रहना चाहिए इसी अभ्यास और सत्प्रयास से हम अपना पत्प्रसस्त कर सकें पंडिते आनेकान जी सास्त्री और उश्केबादी चुलड मारणी पुझ मुनिवर के चरणों में नमोस्तु निविदित करता हूँ और चुलग जी महराज के चरणों में एक शामी पुझ गुरुभर एक जिग्यासा है संका है यह देखने में आता है कि बहुत सारे लोग किनी की लिखी हुई कविताओं की पंग्तियों पर से अपना नाम उनका नाम हटा कर अपना नाम लगा देते हैं इस्तुती हुई संस्तुती और यह जो चंद आदी की रचना होती है पूजा विदी विदान उनको सारा का सारा उठा कर पूरा रख देते और अपना नाम लगा देते क्या ये करना सही है अगर इसमें दोस है तो उसका दोस क्या होता है मराज़। अगर आपने तो बोला इस्तुति मैंने तो देखा पूरी की पूरी किताब लोग अपने नाम से चाहते हैं ये साहितिक चोरी है समझ गया तो ये चीजे नहीं होना चाहिए और इसी तरह किसी की पंक्ति आहां लिखा है तो अगर किसी ने अपने अन्त में अपना नाम लिखा है और आप उस पंक्ति को पढ़ रहे हैं और उस जगा उसने नाम बुद्याच हूँ तो भक्ति तो ये अपराद है आप तो दूसरे की कविता को पढ़ रहे हैं दूसरे की पंक्ति को पढ़ रहे हैं उसके भाव को अपने भाव से मिला कर पुन अर्जन कर रहे हैं लेकिन उसके नाम का बिलोपन कर रहे हैं तो ये निन्नव है इस से बचना चाहिए ये तिब्र ग्याना वरन कर्म क्या बंध कारे मनता है और इसी तरह कई लोग मेरी कई कविताएं जो मैंने आप लोगों से चर्चाओं में सुनाया लोगों ने अपने नाम से छाप लिया अब मेरे लिए वो कविताएं सुनाने राइक भी नहीं बचे क्योंकि मेरे मुख से बोली वो कविताएं प्रकासित नहीं है और लोगों ने चाप दिया चाप दिया तो चाप दिया चलो वैसा ही हम भी उसमें आ सकती नहीं रखते लेकिन यह अपराद है अगर कहीं किसी की कोई कृती कोई रचना का आप योग करना चाहते हैं तो आप उलेक करके करें और कोई भी पाठ में जैसे पढ़ते हैं हम अरुन कामना देख सके युग युग तक मागामी बसन तो अरुन का नाम तो लो अब उसकी जगा आप अपना नाम कर लो कई लोग बोलता है भक्त भावना क्यों परिवर्तन मोल नाम में परिवर्तन एक प्रिकार का अपराद है ये निन्ना है तेब्र ग्यानावन कर्म के बंद का करन है बोलिए परंपूज आचर गुर्वा स्री बिद्यासा गर्म